2022 के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार वितरित किए जा चुके हैं और आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से आपके एग्जाम में हमेशा क्वेश्चंस आते रहे हैं और आगे भी आते रहेंगे। चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, यानी कि UPSC की बात कर लीजिए, स्टेट PCS में आप लोग UP PCS, Bihar PCS, Chhattisgarh PCS, Rajasthan PCS, MPPSC, या फिर आप लोग वनडे एग्जाम देखते रहते हैं। सेंट्रल लेवल पर तमाम एग्जाम होते हैं SSC, Bank, Railway के, और राज्यों में स्टेट लेवल पर भी आप देखते हैं कि शिक्षक भर्तियां हो रहती रहती हैं पुलिस के लिए, दरोगा के लिए, पटवारी के लिए। तो इन सब में पुरस्कारों से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग इन राष्ट्रीय पुरस्कारों के बारे में कुछ इसका बैकग्राउंड भी देख लेंगे, कब से ये शुरू हुए थे और किस लिए दिए जाते हैं और वर्तमान में किसे दिए गए हैं 2022 के, उन नामों को भी हम लोग देखेंगे आप लोग, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों को के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, फिर 2022 के जो विजेता हैं उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। एक पहला है आपका मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसे आप लोग पहले राजीव गांधी खेल रत्न के नाम से जानते थे। और आप सभी जानते हैं कि राजीव गांधी हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे और इनका जन्म 20 अगस्त 1944 में हुआ था और 21 मई 1991 में इनकी हत्या कर दी गई थी। और जो राहुल गांधी आप लोग देखते हैं ना, प्रियंका गांधी देखते हैं ना, उन्हीं के बेटे हैं, बेटी हैं, और सोनिया गांधी उनकी पत्नी है, इंदिरा गांधी के बेटे थे वो। तो इन्हीं के नाम पर दिया जाता था, लेकिन कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि इसका नाम परिवर्तन कर दिया गया था। और वैसे भी हमारे देश में आप देखते हैं कि सरकारें बदलती हैं, आती हैं, तो नाम परिवर्तन की प्रथा कुछ ज़्यादा ही है। और मेजर ध्यानचंद पुरस्कार एक और है, उसे भी हम लोग देख लेंगे। तो यह पुरस्कार पूर्व में राजीव गांधी खेल रत्न के रूप में जाना जाता था और यह 4 वर्ष की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। और इसमें 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक पदक और सम्मान दिया जाता है। खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी और इसके पहले प्राप्तकर्ता शतरंज के दिग्गज खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद थे। तो पहले विजेता को भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आपका दूसरा है अर्जुन पुरस्कार। ये 1961 में शुरू हुआ था और भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय खेल आयोजनों में उत्कृष्ट उपलब्धियों की पहचान करने के लिए स्थापित किया गया था। और यह विगत यानी कि पिछले 4 वर्षों की अवधि में अच्छा प्रदर्शन और नेतृत्व करने, खेल कौशल और अनुशासन की भावना दर्शाने हेतु दिया जाता है। और इस पुरस्कार के अंतर्गत 15 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा और एक सम्मान पत्र दिया जाता है।
द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें तो ये उन्नीस सौ पचासी में भारत सरकार द्वारा खेल संबंधी प्रशिक्षण में उत्कृष्टता को मान्यता देने के लिए स्थापित किया गया था और यह प्रशिक्षकों को निरंतर आधार पर उत्कृष्ट और मेधावी कार्य करने तथा खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में उत्कृष्टता प्राप्त करने में सक्षम बनाने के लिए दिया जाता है। और इसमें पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार, द्रोणाचार्य की एक कांस्य प्रतिमा और एक सम्मान पत्र दिया जाता है। देखिए ध्यानचंद पुरस्कार ये दो हज़ार दो में शुरू हुआ था और इसके अंतर्गत ध्यानचंद की एक प्रतिमा, दस लाख रुपए का नगद पुरस्कार और एक प्रमाण पत्र और एक समा, समारोहिक पोशाक शामिल होती है इसमें। और यह खिलाड़ियों द्वारा अपने प्रदर्शन से खेलों में योगदान देने और सेवानिवृत्ति के बाद खेल आयोजनों को प्रोत्साहन करने वालों को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है। एक आप देखेंगे मौलाना Abul Kalam Azad Trophy दी जाती है। ये उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में स्थापित की गई थी और यह विश्वविद्यालय स्तर के खेल प्रदर्शन के लिए दी जाती है। और यह विगत एक वर्ष की अवधि में अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में शीर्ष प्रदर्शन के लिए विश्वविद्यालय को दी जाती है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, प्रोत्साहन पुरस्कार, तो यह पुरस्कार कॉरपोरेट संस्थाओं, निजी और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों क्षेत्रों में खेल नियंत्रण बोर्डों, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर खेल निकायों सहित गैर सरकारी संगठनों को दिया जाता है, जिन्होंने खेल को प्रोत्साहन करने और विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार, यह पुरस्कार प्रतिवर्ष एडवेंचर के क्षेत्र में से संबंधित में संबंधित व्यक्तियों की उल्लेखनीय उपलब्धियों को सराहने और युवाओं को चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में धीरज, जोखिम लेने, सहकारी टीम वर्क और तुरंत सक्षम और प्रभावकारी कदम उठाने की भावना विकसित करने में और युवा लोगों को साहसिक गतिविधियों या कार्यों में शामिल होने हेतु प्रोत्साहन प्रदान करने हेतु दिया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब आप विजेताओं को देख लीजिए। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया है? श्री शरद कमल अंचत को। ये टेबल टेनिस से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और अर्जुन पुरस्कार की अगर हम लोग बात करें तो ये आप देखेंगे कि किसे किसे दिया गया है अर्जुन पुरस्कार। ये आप लोगों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार तो याद ही रखना है, श्री शरद कमल अंचत को, टेबल टेनिस से जुड़े हुए हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। और अर्जुन पुरस्कार में आप देखिए कौन कौन में, सीमा पूनिया ये एथलेटिक्स हैं, श्री एल्दोज पॉल ये एथलेटिक्स हैं, श्री अविनाश मुकुंद सेवल एथलेटिक्स हैं, लक्ष्य सेन बैडमिंटन से, पेडो H S badminton, Amit boxing, Nikhat Zareen boxing, Bhakti Pradeep Kulkarni शतरंज, आर प्रज्ञानंद शतरंज और दीप द्वीप Grace Ekka hockey, Sushila Devi judo, Sakshi Kumari kabaddi, Nayan Moni Saikia lawn bowl. ये आप लोग याद रखिए किस खेल से जुड़ा हुआ है खिलाड़ी, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। सागर कैलाश ओलारकर ये मलखम से जुड़ी हुई, इलावेनिल वलारीवान ये shooting, Om Prakash Mitharwal shooting, Sreeja Akula table tennis, Vikas Thakur भारोत्तोलन, अंशु कुश्ती, सरिता कुश्ती से जुड़ी हुई है। और आप देखेंगे कि Parveen Busu, Mansi Girish Chandra Joshi para badminton, Tarun Dhillon para badminton, Swapnil Sanjay Patil para तैराकी, जर्लिंग अनिका जे बाधिर बधिर बैडमिंटन। इस तरह से अर्जुन पुरस्कार 25 खिलाड़ियों को दिया गया। कितना? 25 खिलाड़ियों को, ठीक है। और अगर हम लोग खेल कूद और गेम्स में उत्कृष्ट कोच के लिए वर्ष 2022 के द्रोणाचार्य पुरस्कार की देखें तो ये आप देखेंगे कोच का नाम हो गया जीवन जोत सिंह तेजा, ये तीरंदाजी से जुड़े हुए हैं, तीरंदाजी से। मोहम्मद अली कमर बॉक्सिंग से जुड़े हुए हैं, सोमा सिद्धार्थ सिरूर पा, पैरा शूटिंग से जुड़े हुए हैं, सुजीत मान कुश्ती से जुड़े हुए हैं, चार लोगों को दिया गया है। और लाइफ टाइम श्रेणी में आप देखेंगे तीन लोगों को दिया गया, दिनेश जवाहर इन्हें क्रिकेट के लिए, बिमल प्रफुल्ल घोष फुटबॉल के लिए, राज सिंह कुश्ती के लिए। और खेलकूद और गेम्स लाइफ में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए 2022 के ध्यानचंद पुरस्कार की बात करें तो ये चार लोगों को दिया गया। अश्विनी अंकुंज अकुंजी श्री एथलेटिक्स एथलेटिक्स हैं, Dharmveer Singh a hockey, BC Suresh kabaddi, Shri Bahadur Gurung a para athletics हैं। और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की बात करें तो नवोदित और युवा प्रतिभा की पहचान और प्रशिक्षण राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए संस्था संस्था है trans Stadia enterprises private limited. Corporate सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन के लिए कलिंग प्रौद्योगिकी औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान को, विकास के लिए खेल के लिए ये Ladakh ski and snowboard association को। और मौलाना Abul Kalam Azad Trophy किसे दी गई है? गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को। और तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार किसे दिया गया है? ये नैना धाकड़ लैंड एडवेंचर है, शुभम धनंजय बनमाली ये वाटर एडवेंचर, और group captain Kunwar Bhawani Singh Samyal a life time achievement. तो इन पुरस्कारों के बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। और एक ध्यानचंद की बात हुई है, मेजर ध्यानचंद की, हॉकी के महान खिलाड़ी, और आप सभी जानते हैं कि 29 अगस्त 1905 में प्रयागराज में इनका जन्म हुआ था। 3 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी में इनकी डेथ हो गई थी। और 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस भी मनाया जाता है इन्हीं के जन्मदिन पर, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। 29 अगस्त, 29 अगस्त, एक क्वेश्चन पूछ लिया है कई बार।